Hello and welcome to our channel Padhaku KEEDE। मैं आप सभी व्यूवर्स का, learners का स्वागत करती हूं हमारे चैनल पर। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को पहले आप SUBSCRIBE कर लो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। ऑल्सो आप इन वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें अगर आपको इन वीडियोस से सीखने में हेल्प मिलती है तो। आपका लाइक, शेयर और comment they work as a great motivation for me. So please आप वीडियोस को लाइक ज़रूर करें, of course share and comment ज़रूर करें। तो आज की वीडियो के बारे में डिस्कस करते हैं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे natural resources के बारे में, यानी कि प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये हमारा पार्ट फर्स्ट होने वाला है इस चैप्टर के लिए। Natural resources basically class ninth की Science में चैप्टर नंबर 14 के रूप में दिया हुआ है। और इस वीडियो के बेसिस में हम जो डिस्कस करेंगे वो होगा एनसीईआरटी पे डिपेंडेंट और प्लस में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में किस तरीके से इस चैप्टर से कंसेप्ट्स पूछे जाते हैं वो डिस्कस करेंगे। आज ये पार्ट फर्स्ट होगा, इसके आगे इस चैप्टर की अलग-अलग सीरीज हमें देखने को मिलेंगी। तो आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ, why is our planet earth unique? यानी कि हमारी पृथ्वी, माता धरती that we call with love, with affection, so धरती माँ में ऐसा क्या स्पेशल है that this planet earth is unique in the entire solar system? Obviously आप में से बहुत से बच्चे आंसर देंगे कि अर्थ इसलिए यूनिक है क्योंकि इस पे वाटर है। आप में से कुछ एक आंसर देंगे अर्थ इसलिए यूनिक है क्योंकि इस पे Air है। आप में से कुछ एक इसी चीज को थोड़ा सा इन्हांस करके बोल सकते हैं कि यहाँ पे एक atmosphere है। तो मैं बता दूं कि आप सभी के आंसर्स सही हैं कहीं ना कहीं, लेकिन इन सब चीजों को अगर मिला दिया जाए तो we will get कि our earth is unique because earth पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। Earth is the only planet in our solar system जिसके ऊपर जीवन संभव है। और वो जीवन संभव किन चीजों की वजह से है, तो वो तमाम चीजें हम काउंट करेंगे natural resources में, यानी कि प्राकृतिक संसाधन। क्योंकि हमारी Mother Earth हमें क्या देती है? Mother Earth पे क्या है? लैंड है, राइट, वाटर है, जमीन है, पानी है। एक हमारे पास क्या है? atmosphere भी है।
यानी कि वातावरण भी है। और यही वो चीजें हैं, नेचुरल चीजें हैं, natural resources हैं, जिनकी वजह से लाइफ कहीं ना कहीं अर्थ पे एग्जिस्ट कर पाती है। सो बेसिकली अर्थ पे लाइफ एग्जिस्ट होने के लिए हमें क्या चाहिए? ये सब natural resources प्लस में वी नीड सनलाइट। यानी कि आज अगर आप इस वीडियो के जरिए पढ़ रहे हैं या फिर मैं आपको पढ़ा पा रही हूँ, हम सब एग्जिस्ट कर पा रहे हैं, सांस ले पा रहे हैं, जिंदा हैं, चल फिर सकते हैं, this is all because of Mother Earth that we have these natural resources. हमारे पास एक्सेस है इन सभी natural resources की। इसी के साथ साथ a huge thanks and gratitude to sun, यानी कि सूर्य देव जी, यानी कि जो हमें सनलाइट प्रोवाइड करते हैं बहुत सारी एक्टिविटीज को टेक प्लेस करने के लिए, जो बहुत नेसेसरी है। अब हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस। सबसे पहले देखेंगे lithosphere. What is lithosphere? So this is the outermost crust of earth. We know कि अर्थ की लेयर्स क्या-क्या होती हैं, क्रस्ट, मेंटल, कोर। तो जो क्रस्ट सबसे बाहर हमें दिखती है, अर्थ की आउटर मोस्ट लेयर, उसमें भी आउटर, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें, you would definitely get your problem sorted out. Also अगर ये वीडियोस भी आउटर मोस्ट क्रस्ट क्या कहलाती है?
उसमें आपको लर्निंग।
lithosphere, जिसे हमने बोला कि लैंड, यानी कि अर्थ हमें क्या प्रोवाइड करती है? Land. So that outermost crust, that outermost land, जो भूमि हम देखते हैं, जिस भूमि पर हम अनाज उगाते हैं, उसी को क्या बोलते हैं? lithosphere. साथ ही में हम देखेंगे hydrosphere क्या होता है। देखो बच्चे, hydrosphere, hydro is related to water. So earth के ऊपर ऐसी जगह जहां पे पानी हो। अब मैं आपको बता दूं कि हमारी पृथ्वी पर 75% वाटर है, यानी कि 3/4 पोर्शन में अर्थ वाटर से बनी हुई है, यानी कि पानी से घिरी हुई है। बाकी 1/4 पोर्शन में क्या है? लैंड है, राइट। और ये जो 75% वाटर है, ये ना सिर्फ सीज, ओशंस या फिर रिवर्स, लेक्स की फॉर्म में है, बल्कि अंडरग्राउंड वाटर की फॉर्म में भी हमें देखने को मिलता है, राइट। तो इसी को हम बोलते हैं hydrosphere. अब देखते हैं what is atmosphere. So the air that covers whole earth like a blanket. अब ये है हमारी अर्थ, राइट। तो अर्थ के चारों तरफ क्या है? हवा ही हवा है। We have air all around us. तो ये जो एयर अर्थ को किसी चादर की तरह ढके हुई है, उसी को हम क्या बोलते हैं? atmosphere, राइट। तो हमारे पास लैंड, वाटर और एक क्या है? Air as a natural resource, and the air that covers whole earth like a blanket is atmosphere. So यही वो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जिनकी वजह से लाइफ अर्थ पे पॉसिबल हो पाती है, लाइफ एग्जिस्ट करती है अर्थ पे।
अब यहीं से एक नई और इंपॉर्टेंट टर्म निकल के आती है, biosphere, राइट? स्फीयर मतलब कि पोर्शन ऑफ समथिंग, biosphere यानी कि हमारी अर्थ का वो हिस्सा जहां पे bio means life, life exist करती है। और लाइफ किस वजह से एग्जिस्ट कर पाई? lithosphere की वजह से, hydrosphere की वजह से। Sorry for the technical issue here. तो मैं biosphere से फिर से स्टार्ट करती हूँ। Biosphere, बेटा बायो मीन्स लाइफ, और लाइफ अर्थ पे किस वजह से एग्जिस्ट कर पाई? Due to lithosphere, hydrosphere and atmosphere. तो biosphere कंबाइनली हमारे पास क्या होगा? It is the sum total of lithosphere, hydrosphere and atmosphere. हमारे आसपास का जो भी वातावरण है वो, आसपास के पानी वाली जगह, प्लस में जो भी हमारे पास भूमि हमें देखने को मिलती है, यानी कि लैंड जो हमें देखने को मिलती है, यानी lithosphere, इन तीनों चीजों का सम हमें देता है क्या? Biosphere. और लाइफ कहाँ एग्जिस्ट करती है? कहीं ना कहीं biosphere में लाइफ एग्जिस्ट करती है। और इसी biosphere के दो मेजर कंपोनेंट्स हैं, एक है Biotic Components और दूसरा है Abiotic Components. अब Biotic Components वो होते हैं जो कि लिविंग हैं, फॉर एग्जाम्पल प्लांट्स या फिर एनिमल्स या फिर ह्यूमंस। ह्यूमंस बेसिकली एनिमल्स में ही काउंट होते हैं जो कि एक सोशल एनिमल है। अब बात करते हैं Abiotic Components. Abiotic Components कौन से होंगे? जो कि नॉन लिविंग होंगे। और अभी तक आपको आइडिया हो जाना चाहिए कि नॉन लिविंग कंपोनेंट्स कौन से हैं। Land, water, air, right? So abiotic components के अगर एग्जाम्पल्स हमसे पूछे जाते हैं तो these are land, water and air. These are abiotic components. Biotic components और Abiotic Components कंबाइनली क्या बनाते हैं? Biosphere बनाते हैं। अब आप लर्निंग में हेल्प करते हैं तो please please subscribe to the channel and share the videos with other learners as well.
वीडियोस आपको
मिलते हैं। अब आप देखेंगे किसी भी चीज को कैटेगराइज करेंगे अपने आसपास की चीजों को देख के, तो आप समझेंगे या तो वो चीज बायोटिक होगी या फिर अबायोटिक होगी, और वो क्या बनाएगी?
अगली।
Biosphere को कॉन्स्टिट्यूट करेगी। सो आई होप यहां तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया है। अब हम देखते हैं Air, हम सांस जिसके जरिए ले पाते हैं, यानी कि हवा। So air is basically the breath of life. हमारे पूरे जीवन की सांस क्या है? हवा है, द ब्रेथ ऑफ लाइफ। अब Air के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। अब अगर हम कंपेयर करें हमारी प्यारी अर्थ को बाकी प्लैनेट्स से। फॉर एग्जाम्पल वीनस लिया या फिर मार्स लिया। आजकल तो एलन मस्क भाई साहब मार्स पे जीवन संभव करने की प्रयास कर रहे हैं और होपफुली वो सक्सेस हो भी जाएं, लेकिन टिल डेट अगर हम बात करें तो पूरे सोलर सिस्टम में हमारी अर्थ ही एक ऐसा प्लैनेट है जहां पे Air होती है, यानी कि हवा होती है। बाकी प्लैनेट्स जैसे कि वीनस है, मार्स है, यहाँ हम क्या देखेंगे कि CO2, carbon dioxide की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, इतनी ज्यादा कि करीब वहां के atmosphere में करीब करीब 95 टू 97% CO2 होती है। लेकिन अर्थ का atmosphere अगर हम डिफाइन करें, so earth atmosphere is a mixture of many gases, जैसे कि नाइट्रोजन है N2, oxygen है O2, या फिर CO2 है, यानी कि बहुत सारी गैसेस का मिक्सचर है हमारे पास और ये गैसेस अलग अलग प्रोपोर्शन में एग्जिस्ट करती हैं और यही कहीं ना कहीं रीजन है कि अर्थ पे हम सांस ले पाते हैं, जिंदा रह पाते हैं, यानी कि मैं कहूं तो लाइफ एग्जिस्ट कर पाती है। और ये जो Air की प्रेजेंस है, यानी कि अर्थ के ऊपर जो atmosphere है, जो एक ब्लैंकेट बना हुआ है अर्थ के ऊपर जिसे हमने atmosphere बोला है, इस atmosphere की सबसे खास बात ये है कि इससे अर्थ का टेम्परेचर मेंटेन होता है, यानी कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर यहाँ पे हमेशा मेंटेन रहेगा थ्रू आउट द ईयर, साल के 365 या 366 दिन, in case it is a leap year. वहीं अगर हम मून की बात करें जो ऑलमोस्ट सन से इक्वल डिस्टेंस पे है जितनी हमारी अर्थ है सन से डिस्टेंस पे, तो मून का अगर टेम्परेचर रेंज हम देखें तो माइनस वन नाइन्टी डिग्री से 110 डिग्री सेल्सियस, यानी कि एक्सट्रीम नेगेटिव, यानी कि बहुत ही ज्यादा ठंड, और extreme plus value of temperature 110 degree Celsius, यानी कि मून बहुत ही ठंडा है, मून बहुत ही गर्म है, यानी कि टेम्परेचर रेंज यहाँ पे बहुत ही ज्यादा है। और atmosphere अर्थ पे क्या करता है, उसी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। So earth is very, sorry, atmosphere is very important for the existence of life on earth. So I hope atmosphere का जो इम्पोर्टेंट यूज है वो आपको समझ में आ गया होगा कि ये टेम्परेचर रेंज को मेंटेन करके रखता है हमारी धरती पर, जिससे कि यहाँ पे जीवन संभव हो पाता है।
तो आज की वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे। ये कुछ बेसिक से वैल्यूज यानी कि बेसिक सी डेफिनेशंस थी और बेसिक सी बातें थी जो आपको मालूम होनी चाहिए इस चैप्टर में आगे नॉलेज लेने के लिए। I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा और आपकी लर्निंग में हेल्प हुई होगी। ऑल्सो ये जो टर्म्स हमने डिस्कस की हैं और जिनको मैंने हाईलाइट भी किया है, आप इन मेजर टॉपिक्स को जरूर ध्यान रखें। इसी के साथ साथ Biotic और Abiotic Components, इनकी डेफिनेशंस और इनके एग्जाम्पल्स भी याद रखें। अगर आपको इस अगली वीडियो में, till then take care of your health and yes, be grateful for Mother Earth. Thank you so much.